डिप्रेशन का बेहतरीन इलाज है Bhagvad gita. Bhagvad gita के दूसरे अध्याय के दो श्लोक, जिनमें भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि व्यर्थ का शोक करना ही डिप्रेशन है और व्यर्थ का शोक न करना ही इसका इलाज है। दूसरे अध्याय के दो श्लोक, दसवां और ग्यारहवां श्लोक, जिनमें डिप्रेशन का इलाज छिपा हुआ है, वो दो श्लोक कौन से हैं, एक बार वो जान लेते हैं। दसवें श्लोक में, हे भरतवंशी धृतराष्ट्र, अंतर्यामी भगवान श्री कृष्ण महाराज दोनों सेनाओं के बीच में शोक करते हुए उस अर्जुन को हंसते हुए से ये वचन बोले। श्री भगवान बोले, ग्यारहवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कह रहे हैं, हे अर्जुन, तू न शोक करने योग्य मनुष्यों के लिए शोक शोक करता है और पंडितों के से वचनों को कहता है, परंतु जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए भी पंडित जन शोक नहीं करते हैं। अर्जुन की मुख्य समस्या यही है कि वो कौरवों का शोक कर रहा है, उसे लगता है कि ये मर जाएंगे, लेकिन अर्जुन ये वाक्य कह रहा है डर के कारण, और डर को छिपाने के लिए वो पहले अध्याय में बहुत से लॉजिक भी देता है। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ऐसे महान साइकोलॉजी के सरताज हैं, महान काउंसलर हैं, जिनसे अर्जुन का कायरता को छिपाना छिप ही नहीं सका और उन्होंने पकड़ लिया कि तू असमय में मोह को प्राप्त हो गया है और तू कायरता को पकड़ गया है, तू नपुंसक हो गया है। कृष्ण से अर्जुन की एक भी बात छिपी हुई नहीं है। अब भगवान श्री कृष्ण हंसते हुए बोल रहे हैं, क्योंकि श्री कृष्ण ये समझ चुके हैं कि अर्जुन अब डिप्रेशन का शिकार हो चुका है, अब इसे जोर का झटका भी नहीं दिया जा सकता है, अब तो इसके साथ लंबी चर्चा करनी होगी। और जो डिप्रेशन से पीड़ित व्यक्ति होता है, जब मैं या अन्य काउंसलर उसके चेहरे को देखते हैं, उसके हाव भाव को देखते हैं, तो अंदाज़ा लग जाता है कि डिप्रेशन कितना गहरा है, बातचीत कितने दिनों तक करनी होगी, कितने दिनों के बाद ये बंदा डिप्रेशन से बाहर आएगा। कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो एक झटके में बाहर आ जाते हैं, कुछ इंसान डिप्रेशन से दो दिन में बाहर आ जाते हैं, दो घंटे में भी आ जाते हैं, लेकिन कुछ इंसान ऐसे होते हैं जिनके साथ दो दो महीने मत्था मारना भी पड़ता है। तो सबके मन के अनुसार, सबके मन की स्पीड के अनुसार ही डिप्रेशन का इलाज होता है। तो अब अर्जुन के मन की स्पीड काफी मंद हो चुकी है, स्लो हो चुकी है। तो उसको बढ़ाने के लिए भगवान श्री कृष्ण हंसते हुए बोलते हैं कि हे अर्जुन, तू उन लोगों के लिए शोक करता है जिनके लिए शोक करना जायज नहीं है। अर्जुन की मुख्य समस्या यही थी कि द्रोण, भीष्म और बाकी कौरव, लेकिन अर्जुन ये बात भूल गया था कि द्रोण गुरु कहलाने के लायक ही नहीं है। जो गुरु अपने शिष्य की पत्नी का चीर हरण होते हुए देखता रहे और उसमें सहयोग करे, वो गुरु कहलाने के कतई लायक नहीं है। जो पितामह अपने पुत्र की वधू का चीरहरण होते हुए देखता रहे, वो भी पितामह कहलाने के लिए योग्य नहीं है। लेकिन अर्जुन डर के कारण उनको अभी भी प्रियजन समझ बैठा है। तो पंडित वही होता है जो ज्ञानी है, जो समझता है कि ये लोग तो मरने लायक ही हैं, इनको मरना ही है, या जो मर चुके हैं उनके लिए शोक करना जरूरी नहीं है। लेकिन अर्जुन बातें बहुत बढ़िया बढ़िया बता रहा है, कह रहा है भगवान श्री कृष्ण से कि पाप लगेगा, नरक में चले जाएंगे, वर्ण संकर उत्पन्न हो जाएगा। बहुत ऊंची ऊंची शास्त्रों की बातें अर्जुन पहले अध्याय में कृष्ण के सामने कह रहा है। लेकिन कृष्ण कह रहे हैं कि तू बातें तो पंडितों सी करता है, लेकिन तेरे कर्म पंडितों वाले नहीं हैं, क्योंकि पंडित वही है जो ज्ञान की बातें करता है और उसी अवस्था से कर्म भी करता है। तो अगर अर्जुन सच्चा ज्ञानी होता तो वो कर्म से विमुख नहीं होता, वो युद्ध करने से भागने की नहीं सोचता, वो युद्ध करता तो अर्जुन ज्ञानी हो जाता। तो पंडित उन्हें नहीं कहा गया है जो भस्म रमा लेते हैं, भगवे पहन लेते हैं, गले में कुछ पटका सा लटका लेते हैं, उन्हें पंडित नहीं कहा गया है। वो ब्राह्मण हैं, वो पुजारी हैं, वो तो परजीवी वर्ग है जो दूसरों को डरा करके, धमका करके, लालच दे करके अपना जीवन चला रहे हैं। लेकिन पंडित वो है जो ज्ञानी है। ज्ञानी इंसान कभी भी बुरे लोगों के मरने पर शोक नहीं करते हैं। असली ज्ञानी वही है। और ज्ञानी वह भी होता है जो प्रकृति के नियमों को जानता है कि यहाँ पर जन्म लेना, मृत्यु को प्राप्त होना प्रकृति का नियम है। कोई भी अमर नहीं रह पाया है और ना ही रहेगा। तो पंडित जन कभी भी उन लोगों के लिए शोक नहीं करते जो मर चुके हैं या जो मरने वाले हैं। लेकिन अर्जुन की बातों में और व्यवहार में मेल नहीं है। अर्जुन बातें या शब्द तो बहुत सुंदर सुंदर कह रहा है, लेकिन व्यवहार उसका अज्ञानियों जैसा है। युद्ध से भाग रहा है। कभी कहता है कि मैं इनको नहीं मारूंगा, ये मुझे मार दें। कभी रथ के पिछले हिस्से में जाकर के बैठ जाता है और बार बार रट लगाए हुए है कि युद्ध नहीं करूंगा। तो ये व्यवहार पंडितों वाला तो नहीं हो सकता। अर्जुन के शब्द जरूर पंडितों वाले हैं, लेकिन व्यवहार मूर्खों वाला ही है। ऐसा ही डिप्रेशन पीड़ित करते हैं। वो व्यवहार तो करते हैं, वो जो न करने लायक है। घर में बैठना, अकेले बैठे रहना, नहाना, खाना पीना छोड़ देना, क्या पंडितों का व्यवहार है? अर्थात ज्ञानियों का व्यवहार है? कदापि नहीं है। लेकिन डिप्रेशन पीड़ितों से आप बात करो तो वो बातों में तो बहुत ज्ञानी, बहुत महारथी नजर आएंगे, लेकिन बातें नेगेटिव पक्ष की करेंगे। डिप्रेशन से पीड़ित व्यक्ति बातों को नेगेटिव करके बताएगा या नेगेटिव हिस्से को ही पकड़ेगा। तो इसलिए डिप्रेशन से पीड़ित निंदक बहुत अच्छे हो जाते हैं या आलोचक बहुत अच्छे हो जाते हैं। जो आलोचक है, जो निंदक है, तो वो डिप्रेशन के बिल्कुल करीब है। तो इसमें डिप्रेशन से मुक्ति का उपाय क्या है कि हम वचन जो कह रहे हैं उनके अनुसार कर्म करें, अपने नित्य कर्म पूरे जोश और उत्साह के साथ करते रहें और चेहरे के ऊपर मुस्कुराहट रखें, तो हम डिप्रेशन से बाहर आ जाएंगे। यही भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कह रहे हैं कि तू वचन तो बहुत अच्छे कह रहा है, लेकिन तेरा व्यवहार पंडितों वाला नहीं है। लेकिन हमें व्यवहार के ऊपर काम करना है। जब हम अपने बिहेवियर के ऊपर काम करते हैं, शरीर से कर्म करना छोड़ते नहीं हैं, तो डिप्रेशन ठहर नहीं पाता है, क्योंकि शरीर से हरकत होगी, शरीर से एक्टिविटी होगी, तो डोपामिन केमिकल भी रिलीज होगा, और जब डोपामिन रिलीज होगा तो डिप्रेशन अपने आप भाग जाएगा। यही महान सूत्र भगवान श्री कृष्ण इन दो श्लोकों में बता रहे हैं। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो रोज रोज है।
महकेंगे फिर से खुशियों के रंग Bhagvad gita थेरेपी कोर्स के संग। इतिहास का पहला ऐप जो गीता के माध्यम से ओसीडी डिप्रेशन का इलाज आसान बनाएगा। ओसीडी डिप्रेशन का इलाज हुआ और भी आसान, और वो भी बिना दवाई घर बैठे। किसी को बीमारी की चिंता है तो किसी को चिंता की बीमारी है। Bhagvad gita ने लाखों करोड़ों का जीवन बदला है और आपका भी बदलेगा। गीता थेरेपी कोर्स में आपको मिलेगा सभी 11 प्रकार की ओसीडी का संपूर्ण इलाज, जैसे गंदगी का वहम, बार-बार हाथ धोना, बार-बार सफाई करना, बार-बार लॉक दरवाजा चेक करना व अन्य सामान की चेकिंग बार-बार करना, एक ही विचार बार-बार आना, नुकसान व मरने मारने का विचार आना, HIV rabies, cancer, heart attack का विचार आना, आईबीएस और नींद न आने की समस्या का हल गीता कोर्स में मिलेगा। आत्महत्या वाले विचारों से मुक्ति भी गीता थेरेपी कोर्स से मिलेगी। rajender jodhpuria ऐप पर आपको ओसीडी से संबंधित rajender jodhpuria की किताब Bhagvad gita के मनोवैज्ञानिक रहस्य और अन्य टिप्स पढ़ने को भी मिलेंगे। गीता है महान थेरेपी। गीता में सीबीटी, हिप्नोथेरेपी, माइंडफुलनेस, ईआरपी व अन्य बहुत सी साइकोथेरेपीज का समावेश मिलेगा। rajender jodhpuria ऐप एक, फायदे अनेक। आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो देर क्यों, अभी जाइए डिस्क्रिप्शन में और लिंक पर क्लिक करके प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड कीजिए rajender jodhpuria ऐप और पाइए अपनी सभी समस्याओं का हल।
मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।